नमस्कार दोस्तों, आज का जो डिस्कशन होने वाला है वो है गाबापेंटिन मेडिकेशन के ऊपर। क्या इसके यूजेस होते हैं, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं और क्या प्रिकॉशंस का हमें ध्यान रखना चाहिए, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। गाबापेंटिन मेडिकेशन एक प्रकार का एक ऐसा मेडिकेशन है जो कि anti convulsant, anti epileptic in nature है। मीन्स इसे इस्तेमाल किया जाता है एपिलेप्सी को ठीक करने में, यानी मिर्गी को ठीक करने की एक कारगर दवा है। यानी एपिलेप्सी में अगर आप देखेंगे कि कभी-कभी डिफरेंट सीजर्स बीच में पेशेंट को आ रहे होते हैं तो उसमें एक काफ़ी अच्छा रोल रहता है गाबापेंटिन का, क्योंकि ये एक नर्व इम्पल्स से रिलेटेड है तो इस दवा का इस्तेमाल भी उसी लिए किया जाता है। इवन अगर पेशेंट को नर्व पेन की समस्या रहती है तो उसमें भी ये काफ़ी अच्छी तरीके से रिलीफ पहुंचाता है गाबापेंटिन मेडिकेशन। आगे हम अगर इसकी स्ट्रेंथ की बात करें तो ये 100 mg से लेके 600 mg तक की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। अगर हम इसके ब्रांड नेम्स की बात करें तो न्यूरोटिन है, गाबाटिन है, Gabapin है, गाबावैक्स है, तो इन सभी ब्रांड नेम्स के नाम से अवेलेबल है बाज़ार के में, तो आप इसे डॉक्टर्स अगर आपको जब प्रिस्क्रिप्शन देते हैं तो आप ले सकते हैं। इसके अलावा अगर हम जानते हैं क्या इसके यूजेस होते हैं, यूजेस की अगर हम बात करें तो इसे न्यूरोपैथिक पेन में इस्तेमाल किया जाता है। मीन्स अगर पेशेंट को नसों में दर्द हो रहा होता है या पहले से हिस्ट्री रही हो नसों में दर्द होने की, तो इस पर्टिकुलर दवा का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा एपिलेप्टिक सीजर्स यानी एपिलेप्सी की कंडीशन में भी इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। जो बीच-बीच में फिट्स या सीजर्स आ रहे होते हैं पेशेंट को, तो उसके लिए काफ़ी कारगर मेडिकेशन है। या आप देखेंगे एंग्जाइटी डिसऑर्डर, एंग्जाइटी प्रॉब्लम्स और या डिसऑर्डर्स में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। पेशेंट को किसी बात पे एंग्जाइटी आने की टेंडेंसी रहती है तो उसमें भी एक इंपॉर्टेंट रोल रहता है गाबापेंटिन मेडिकेशन का, जिसे आप दे सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि रेस्टलेस लेग सिंड्रोम एक प्रकार की एक ऐसी डिसीज़ है जिसमें पेशेंट को अर्ज होती है अनकंट्रोलेबल मूवमेंट्स की, मींस जो लेग्स की अनकंट्रोलेबल मूवमेंट करता है पेशेंट, जिसे अर्ज हो रही होती है, तो उसमें भी गाबापेंटिन का रोल होता है। या मेनोपॉजल या फिर प्री मेनोपॉजल जो पेशेंट के अंदर प्रॉब्लम होती है उसमें आप देखेंगे कि उसमें भी इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। या इवन आप देखेंगे कि पोस्ट ऑपरेटिव पेन में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो कुल मिला के इसका जो रोल होता है वो पेन जैसी कंडीशंस में ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि पेन आफ्टर शिंगलिस, जब आपको पेन शिंगलिस डिसीज़ के बाद में ऐसा महसूस हो रहा होता है तो इन कंडीशन में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। अब आगे हम जानते हैं कि क्या इसके प्रिकॉशंस होते हैं। प्रिकॉशंस की अगर हम बात करें तो उससे पहले आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी, किसी भी प्रकार का मेडिकेशन या दवा का इस्तेमाल आपको डॉक्टर की एडवाइस में ही करना है, बिना डॉक्टर की सलाह के किसी भी प्रकार की दवाई का इस्तेमाल ना करें। या पेशेंट के अंदर हिस्ट्री रही हो लीवर डिसीज़ की, तो भी डॉक्टर को आप बता दें, या किसी अलग प्रकार की भी डिसीज़ आपको रही हो पहले से, केस हिस्ट्री है अगर आपके पास, तो डॉक्टर्स को आप ज़रूर उस चीज़ के बारे में डिस्कस करें ताकि वो आपको एक प्रॉपर मेडिकेशन दे पाएँ। इसके अलावा अगर आपको मेंटल डिसऑर्डर की कंडीशन हो, अगर किसी भी पेशेंट को मेंटल डिसऑर्डर की पहले से हिस्ट्री रही हो, तो उसमें भी आप डॉक्टर से डिस्कस करें कि ऐसी पर्टिकुलर समस्या थी, तो फिर उन सारे प्रिकॉशंस का आपको ध्यान रखना है और डॉक्टर से भी डिस्कस करना है ताकि वो आपको सही दवा दे सकें। अब हम जानते हैं आगे क्या इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो side effect patient to patient vary करते हैं, और लेकिन इसके कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट होते हैं उसके ऊपर हम डिस्कशन करते हैं, जैसे कि ड्राउजीनेस है, डिजीनेस है, एटेक्सिया है जिसमें इनकोऑर्डिनेशन होता है मूवमेंट्स का, या इवन फटीग है, या आप देखेंगे कि पेशेंट के अंदर कॉन्स्टिपेशन की भी समस्या कभी-कभी देखने को मिलती है, या टेंडेंसी दिखती है उनके अंदर सुसाइडल थॉट्स की। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट इस गाबापेंटिन मेडिकेशन के ऊपर था। So hope you like the video. Thank you friends.